नमस्कार दोस्तों, सामने ये जो आपको टावर दिख रहा है ये है बेसिकली Jinnah Tower. आंध्र प्रदेश की एक डिस्ट्रिक्ट है गुंटूर, गुंटूर में ये टावर है जिसको आप Jinnah Tower बोलते हो। और ऐसा बताया जाता है यहाँ के लोगों में फेमस है कि भाई इंडिपेंडेंस से पहले एक समय ऐसा था कि महात्मा गांधी और जिन्ना दोनों ने विजिट किया था गुंटूर के अंदर। तो इसीलिए आप देखोगे कि ये टावर जिस रोड पे स्थित है उसको बोला जाता है महात्मा गांधी रोड, और वहां पे Jinnah Tower स्थित कर दिया गया। तो हिंदू मुस्लिम यूनिटी का इसको एक सिंबल माना जाता है। लेकिन कितनी ही हिंदू मुस्लिम यूनिटी रही उसके बाद, ये हमें पता है, आजादी हुई, कम्युनल वायलेंस हुआ, ये सब कुछ आपको पता है। अब ये जो Jinnah Tower है वो न्यूज में है। न्यूज में क्यों है? क्योंकि रिसेंटली ही कुछ हिंदू एक्टिविस्ट ने यहाँ पे ट्राई कलर फहराने की कोशिश की। एक बॉडी है हिंदू वाहिनी नाम की, जिसको आप हिंदू रिलीजियस ग्रुप कह सकते हो। इसके कुछ लोग रिपब्लिक डे के दिन जाके इस पर्टिकुलर टावर के ऊपर झंडा फहराने की कोशिश कर रहे थे। और इस टावर को लेके पहले भी पॉलिटिक्स हो रही थी। अगर आप गुंटूर जिले की बात करोगे और गुंटूर जिलों में अगर आप डेमोग्राफी देखते हो तो गुंटूर जिलों की डेमोग्राफिक्स में आपको पता चलेगा, अगर आप रिलीजन की बात करें तो 18% जो गुंटूर की आबादी है वो मुस्लिम है। तो इस टावर का डेमोलिशन ना हो जाए, कुछ अनवांटेड एक्टिविटी ना हो जाए, तो इसीलिए गुंटूर के एडमिनिस्ट्रेशन ने क्या किया कि इस टावर के चारों तरफ कुछ फेंसिंग सी लगवा दी, ताकि ओवरऑल इस टावर की एक्सेसिबिलिटी लोगों के लिए कम हो जाए, कल की डेट में टावर तोड़ वाड़ ना दिया जाए, कम्युनल राइट्स ना हो जाए। हो सकता है एडमिनिस्ट्रेशन ने ऐसा कुछ सोचा हो। हालांकि कम्युनल राइट्स क्यों ही होने चाहिए, क्योंकि टावर तो मोहम्मद अली जिन्ना के नाम पे और मोहम्मद अली जिन्ना तो पाकिस्तान के साथ एसोसिएटेड है, तो मोस्ट प्रॉब्ली यहाँ पे कोई भी कम्युनल राइट नहीं होना चाहिए। अगर हम Jinnah Tower की हिस्ट्री की बात करें तो आप कह सकते हो गुंटूर सिटी के लिए लैंडमार्क मॉन्यूमेंट है। अच्छा, एक और बात बता दूं, रिसेंटली जब ये न्यूज निकल के आ रही है ना, तो जो आपके वाईएसआर कांग्रेस पार्टी के जो एमएलए है, local member of legislative council है, अप्पी रेड्डी, इन्होंने क्या बोल दिया कि एक समय पे जिन्ना और महात्मा गांधी दोनों ही आए थे इंडिपेंडेंस से पहले, इसीलिए टावर का नाम Jinnah Tower है और रोड का नाम महात्मा गांधी रोड है। लेकिन अगर आप Jinnah Tower के इस विकीपीडिया के पेज पे आएंगे तो आपको यह पता चलेगा कि जिन्ना का एक रिप्रेजेंटेटिव था जिसका नाम था जु-, जुदालियाकत अली खान, और ये इंडिपेंडेंस से पहले गुंटूर में आए थे, जिन्ना खुद गुंटूर में नहीं आया था। इनको फैसिलिटेट किया था मिस्टर लाल जान, जो कि ग्रैंडफादर थे फॉर्मर तेलुगु देशम पार्टी के राज्यसभा मेंबर के। तो इनके बुलावे पे जिन्ना का रिप्रेजेंटेटिव यहां पे आया और उसके बाद रिस्पेक्ट के नाम पे ये टावर मोहम्मद अली जिन्ना के नाम पे रख दिया गया। कौन सी स्टोरी सही है ये कोई भी नहीं जानता है, लेकिन अभी के लिए काफी लंबे समय से इस Jinnah Tower के नाम को बदलने की बात की जा रही है। अब अगर आप नाम को बदलने की बात कर रहे हो तो उसका नाम क्या रखोगे? तो ये बोला गया कि या तो एपीजे अब्दुल कलाम के नाम पे इस टावर का नाम रख दो, या फिर एक दलित पोएट हैं, तेलुगु पोएट गुर्रम जसुवा, उनके नाम पे आप इस टावर का नाम रख दो। पिछले कुछ हफ्तों में इस टावर को रेज करने की बात हो रही है, जिन्ना से रिलेटेड जितनी भी चीजें इंडिया के अंदर हैं। अब देखिए, मोहम्मद अली जिन्ना कोई संत आदमी तो थे नहीं, भले ही फादर ऑफ पाकिस्तान है आज की डेट में। जैसे कि आप किसी भी इंडियन गवर्नमेंट के ऑफिस में जाओगे तो आपको महात्मा गांधी की फोटो नजर आएगी या जवाहरलाल नेहरू की फोटो नजर आएगी। वहीं पर पाकिस्तान किसी गवर्नमेंट ऑफिस में जाओगे तो वहां पे मोहम्मद अली जिन्ना की फोटो नजर आएगी, क्योंकि उस इंसान ने लाखों इंसानों की लाश बिछा दी पाकिस्तान को बनाने के लिए। डायरेक्ट एक्शन डे याद है ना, 16 अगस्त का वो काला दिन, भाई हजारों की तादाद में लोगों को कोल्ड ब्लड में काट दिया गया। जब कम्युनल, हमारे जो देश के लीडर्स थे, सरदार पटेल हो गए, जवाहरलाल नेहरू हो गए, ये पार्टीशन होने ही नहीं देते। इन्होंने पार्टीशन इसलिए होने दिया क्योंकि इनकी बस में नहीं रह गई थी कम्युनल वायलेंस को रोकना। मुस्लिम्स हिंदूज एक दूसरे को काट रहे थे। मुस्लिम लीग ने किसी भी तरीके से इंडिपेंडेंस में तो देखो मदद नहीं की, ठीक है। पहले तो मुस्लिम लीग पाकिस्तान के साथ मिलके, सॉरी ये अंग्रेजी सरकार के साथ मिलके इंडियन नेशनल कांग्रेस के अगेंस्ट साजिश करती रही। बाद में जब इंडियन नेशनल कांग्रेस के एफर्ट से इंडिया को आजादी मिलने लगी तो इन्होंने पाकिस्तान की डिमांड सामने रख दी और एक भावना यहां पे फैलाई, और वो भावना क्या थी कि हिंदूज और मुस्लिम्स की बेसिक रिक्वायरमेंट अलग है, इनको अलग हो जाना चाहिए। लेकिन ये बात बिल्कुल सही नहीं थी, क्योंकि आप देख सकते हो कि आज की डेट में इंडिया के अंदर एक साइजेबल पॉपुलेशन है मुस्लिम्स की, और वो इंडिया की ग्रोथ में इक्वल रोल प्ले कर रहे हैं। तो ये जो बेसिक प्रीमाइस था मुस्लिम लीग का और मोहम्मद अली जिन्ना का कि हिंदूज और मुस्लिम्स की रिक्वायरमेंट अलग है, इसलिए अलग देश बन जाना चाहिए, ये प्रीमाइस ही फर्जी था। मुस्लिम लीग्स के कुछ लीडर ये जानते थे कि अगर पाकिस्तान अलग बन जाता है तो वो उसके लीडर बन जाएंगे, इंडियन नेशनल कांग्रेस में शायद उनको इतनी वैल्यू ना मिले, इसलिए उन्होंने देश को तोड़ दिया धर्म के नाम पे। लाखों लोगों की यहां पे जानी गई, इन्यूमरेबल ह्यूमन आप कह सकते हो राइट्स के वायलेशन हुए। क्या क्या हुआ वो याद करना भी थोड़ा सा दर्दनाक है, बहुत सारी पिक्चरों में आपको ये दिखाया जाता है। और आज की डेट में कितना बवाल हो गया इस पार्टीशन से हम सबको पता है। ग्लोबल टेररिज्म का ओरिजिन ही पाकिस्तान से हो रहा है, दुनिया भर के टेररिज्म का ओरिजिन पाकिस्तान से हो रहा है, अफगानिस्तान में जो जितना भी बवाल है सबका ओरिजिन पाकिस्तान से हो रहा है, ये सब हमको पता है। इस बीच में पाकिस्तान के फाउंडर मोहम्मद अली जिन्ना, जिसकी वजह से लाखों लोगों की जान गई इंडिया के अंदर, इनके नाम का टावर इंडिया में रहने की जरूरत क्या है? भगत सिंह की बात कर लो, जवाहरलाल नेहरू की बात कर लो, सरदार पटेल की बात कर लो, चलिए इनको आप एक बार को हटा भी दो, आप बात कर लीजिए महात्मा गांधी की। इन लीडर्स के नाम पे पाकिस्तान के अंदर कुछ भी नहीं है। जो भी यूनिवर्सिटीज हिंदू नामों पे थी, जो भी सड़कें हिंदू नामों पे थी या सिख नामों पे थी पाकिस्तान के अंदर, उनको मुस्लिम नामों पे कन्वर्ट कर दिया गया।
और मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तान की जो ओवरऑल सोशल मिलियो है ना, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि भाई पाकिस्तान के लोग अमन चाहते हैं, पाकिस्तान के लोगों में ऐसा हिंदू मुस्लिम वाला कोई विवाद नहीं है। अभी कुछ दिन पहले ही न्यूज निकल के आई थी, एक श्रीलंका के इंसान को एक मॉब ने जिंदा जला दिया, उसकी हड्डियां तोड़ के उसको बेरहमी से मारा पाकिस्तान की सड़कों पे, ब्लास्फेमी के लॉ के ऊपर। अगर आप पाकिस्तान के डेमोग्राफिक्स को देखो, इन डेमोग्राफिक्स में आपको बता दूं, उन्नीस सौ सैंतालीस में आजादी से पहले पाकिस्तान की तेरह परसेंट आबादी हिंदू थी। उसके बाद हिंदुओं का आउटगो शुरू हुआ और आज की डेट में, आज की डेट में मतलब ये विकीपीडिया पे आपको दो हज़ार सत्रह का डाटा मिल रहा है, दो हज़ार सत्रह में पाकिस्तान के अंदर हिंदूज केवल दो दशमलव एक परसेंट है। एक पाकिस्तानी हिंदू काउंसिल बोलती है कि पाकिस्तान के अंदर पांच परसेंट हिंदू है, बट ऑफिशियल सोर्सेज के हिसाब से देखा जाए तो पाकिस्तान की टोटल जनता में केवल दो परसेंट हिंदूज है। तो ये इस बात को प्रूव करता है कि जो पाकिस्तान के लोग हैं ये खुद आप कह लो बहुत ज्यादा रेडिकलाइज्ड हैं, ये खुद अपने अंदर हिंदूज और मुस्लिम सॉरी सिख्स को प्रोलिफरेट करते हुए नहीं देख सकते। अगर सच में पाकिस्तान के लोग बहुत ज्यादा पीसफुल होते जैसा कि उनको आज की डेट में दिखाया जाता है, तो हिंदूज को इतने इंस्टीट्यूशनल तरीके से दबाया नहीं जाता पाकिस्तान के अंदर। पाकिस्तान के अंदर बहुत आम है, बहुत कॉमन है कि किसी हिंदू लड़की को उठा लिया, उसकी किसी मुस्लिम से शादी करवा दी और उसको मुस्लिम धर्म में कन्वर्ट कर दिया। This is very common in Pakistan. इन सब चीजों पे उनकी कोर्ट वगैरह भी कुछ नहीं करती हैं। तो इन सारी सिचुएशंस को देखते हुए आज की डेट में Jinnah Tower नाम होने की जरूरत ही क्या है? आराम से आप इसका नाम एपीजे अब्दुल कलाम टावर रख सकते हैं। एपीजे अब्दुल कलाम टावर, इस नाम की ही पूरे इंडिया में बहुत रिस्पेक्ट है, ठीक है ना। कौन सा आप इसका नाम बदल के किसी हिंदू या फिर सिख पर्सन के नाम पे रख रहे हैं? तो इस बात पे पॉलिटिक्स हो रही है और बीजेपी चाहता है नाम बदला जाए। अब जो वाईएसआर कांग्रेस पार्टी है उनका क्या बोलना है? उनका यह बोलना है कि भाई बीजेपी की सरकार थी तेलुगु देशम पार्टी के साथ कोalition में उन्नीस सौ निन्यानवे से लेकर दो हज़ार चार में और फिर दो हज़ार चौदह से लेकर दो हज़ार उन्नीस में। अगर नामकरण करना था, बदलना था, तो उस समय पे आपने क्यों नहीं बदला? तो यहां पे थोड़ी पॉलिटिक्स होने लग रही है ओवरऑल इस Jinnah Tower के नाम को लेके। और ये डिमांड आज से नहीं है, नाइनटीन सिक्सटी सिक्स में भी एक रेजोल्यूशन लिया गया था और उस रेजोल्यूशन के तहत इस Jinnah Tower के नाम को बदलकर हमीद मीनार करने की बात की गई थी, ठीक है ना। तो जो नाम बदला जा रहा था उस समय हमीद मीनार, उसको उस समय के गुंटूर की म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ने रिजेक्ट कर दिया और अभी भी गुंटूर के अंदर जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो ओपनली इस डिमांड को रिजेक्ट कर रहा है। क्यों रिजेक्ट कर रहा है उतना आइडिया नहीं है। लगता तो नहीं है कि नाम चेंज करके अगर एपीजे अब्दुल कलाम टावर किया जाएगा तो किसी प्रकार का कोई कम्युनल वायलेंस होगा। रीजन बीइंग जिन्ना की हिस्ट्री भी कोई बहुत अच्छी नहीं है, थोड़ा भी पढ़ा लिखा आदमी जानता है कि जिन्ना बहुत सारे लोगों की मौत के लिए रिस्पॉन्सिबल है। हालांकि पाकिस्तान के अंदर इसको बहुत अच्छे लाइट में देखा जाता है। रीजन क्या है कि उनको ऐसा लगता है कि उनको इंडिया से आजादी मिल गई, वो इंडिया से अलग हो गए, वो एक अलग कंट्री बन गए।
और धर्म के नाम पे पाकिस्तान के अंदर लोग इतने रेडिकलाइज्ड हैं, ये मैंने आपको बता दिया। अच्छा, एक और बात आपको बता दूं, आप में से कुछ लोगों को लगेगा कि जो पाकिस्तान के अंदर मुस्लिम्स हैं वो रेडिकलाइज्ड हैं, क्योंकि वो इसलिए रेडिकलाइज्ड हैं क्योंकि वो मुस्लिम धर्म के अंदर किसी और धर्म को वो टॉलरेट नहीं कर सकते। मैं इस लॉजिक को मना करूंगा। अगर आप इंडोनेशिया जैसी कंट्री को देखो, इंडोनेशिया की बात की जाए, इंडोनेशिया के अगर आप डेमोग्राफिक्स देखेंगे, इंडोनेशिया में ऑलमोस्ट 87% मुस्लिम धर्म को फॉलो करते हैं, 11% क्रिश्चियन धर्म को फॉलो करते हैं। और जो हिंदूज हैं इंडोनेशिया के अंदर, वो एक बाली नाम का आइलैंड है, वहां पे रहते हैं और अक्सर कर लोग इंडिया से बाली घूमने जाते हैं टूरिज्म के लिए। आपको पता है कि इंडोनेशिया के अंदर रिलीजन के नाम पे बहुत टॉलरेंस है, उनकी रिलीजियस माइनॉरिटीज को कभी दबाया नहीं जाता है। वहां पे हेट स्पीच, धर्म के नाम पे दंगे, ये सब आप सुनोगे नहीं। वहां की माइनॉरिटीज को प्रॉपर तरीके से प्रोटेक्ट किया जाता है, वो लोग बहुत कम रेडिकलाइज्ड है। आप टर्की की बात कर लो, टर्की एक मुस्लिम मेजॉरिटी कंट्री, लेकिन आप टर्की के अंदर जाओगे तो कंजर्वेटिज्म बहुत कम है। ओवरऑल धर्म के नाम पे वहां पे लोग बहुत ओपन है, उनका टॉलरेंस लेवल बहुत ज्यादा है। तो ये कुछ ऐसी मुस्लिम कंट्रीज हैं, जैसे कि मैंने टर्की का नाम लिया, टर्की में उनके प्रेसिडेंट अर्डोगान जो कर रहे हैं वो एक अलग बात है, मैं लोगों की बात कर रहा हूं। तो टर्की की बात कर लीजिए, इंडोनेशिया की बात कर लीजिए, यहाँ पे मैक्सिमम आबादी मुस्लिम है, लेकिन फिर भी उनके यहाँ पे सेग्रीगेशन, धर्म के नाम पे माइनॉरिटीज को दबाना, ऐसी चीजें नहीं है। बट पाकिस्तान के अगर आप सोशल मीडिया की बात करो तो धर्म के नाम पे दबाना, हिंदूज और सिख्स को सब्जुगेट करना, ये बहुत आम बात है पाकिस्तान के अंदर। इस कंटेक्स्ट में देखा जाए तो ओवरऑल ये जो Jinnah Tower को इसके ऊपर तिरंगा फहराने की बात कर लीजिए, देखिए इंडिया है तो तिरंगा फहरा दिया Jinnah Tower के ऊपर, तो प्रॉब्लम क्या है? हाँ, तोड़ने पे आता तो एडमिनिस्ट्रेशन रोकता, बट तिरंगा फैलाने में क्या प्रॉब्लम थी? दूसरा, Jinnah Tower के नामकरण में क्या प्रॉब्लम है? ये बात बिल्कुल सही है कि पॉलिटिक्स नहीं होना चाहिए। बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टी जैसे कि वाईएसआर कांग्रेस पार्टी ये बोल रही है कि बीजेपी यहाँ पे पॉलिटिसाइजेशन कर रही है, इलेक्शंस में फायदा उठाने के लिए ये नामकरण की बात कर रही है। पहले जब पावर में थे तो नामकरण नहीं किया, तो ठीक है आप ओवरऑल इसका नामकरण करके ये दिखा दो कि ठीक है भाई इंडिया में सिर्फ पॉलिटिक्स नहीं होती। तो ओवरऑल इस पर्टिकुलर इशू को लेकर एक न्यूज यहाँ पे वायरल हो रहा था जो कि मैंने आपके साथ डिस्कस किया। आपके जो भी व्यू पॉइंट है इस Jinnah Tower के नामकरण को लेके, आप नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए with proper facts. Let's see कि आप इसमें अपने क्या व्यू पॉइंट्स देखते हैं। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए दोस्तों, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, दोनों ही चीजों का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। और अगर हो सके तो ज्वाइन बटन दबा के हेल्प करें। Have a great difference, good bye, पढ़ते रहिए।